बैक इन 2012 अगर आप Indian market में कार लेने के लिए जाते थे तो आपके पास ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल ही नहीं होते थे। या तो एक आप हैचबैक ले सकते हो जिसमें आपको कम स्पेस देखने के लिए मिलता है, मगर आप बढ़िया माइलेज पा जाते हो। या तो आप डायरेक्ट एक एसयूवी कार लो जिसमें आपको स्पेस तो ज़्यादा मिल जाता है, लेकिन हैवी बॉडी और हैवी इंजन की वजह से आपको इसमें माइलेज देखने के लिए नहीं मिलता, जो सब लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे उस समय। तो इसी सब के बीच रेनो इंडिया ने लॉन्च की अपनी रेनो की duster, जो एक मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में लॉन्च हुई थी। Indian market में एक नया ही सेगमेंट लॉन्च कर दिया था इस कार ने। इसमें आपको एसयूवीज वाले बढ़िया रगेड लुक देखने के लिए मिल जाते थे। फोर एक्स फोर की वजह से इसमें आपको बढ़िया ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ देखने के लिए मिल जाती थी और एक फुल साइज एसयूवी की कंपैरिजन में इसमें आपको बढ़िया माइलेज देखने के लिए मिल जाती थी, जिस जिसकी वजह से इसने वन साइडेड डोमिनेंस क्रिएट करके रखा था मार्केट में अपनी सेगमेंट में। और इस सेगमेंट में और कोई कार ना होने की वजह से कंपनी ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट कमाया था इससे। बट कोई भी फेसलिफ्ट वर्जन बहुत ही लंबे समय तक लॉन्च ना होने की वजह से 2021 में इसको डिसकंटिन्यू करना पड़ गया था कंपनी को डाउनफॉल ऑफ डिमांड की वजह से। बट इन द ईयर 2023 जहाँ पे हर कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपनी कार में नए नए Features को ऐड ऑन कर रहा है ताकि वो कार की मार्केट कैप को इंक्रीज़ कर सके, कार के नए नए फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च हो रहे हैं ताकि कार के एक्सटीरियर को और भी इन्हेंस किया जा रहा है ताकि वो बायर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके और कार को और भी डोमिनेटिंग बना सके मार्केट में। और इसी बीच रेनो इंडिया की तरफ से भी Renault duster के नए फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च होने के कंफर्मेशन आ गए हैं। तो हाल ही में जो नई वाली Renault duster जो अपकमिंग फेसलिफ्ट वर्जन है उसका रोड टेस्ट किया जा रहा था, तो वहाँ से कुछ आपको स्पाइस शॉट्स जो है वो लीक आपको पूरे इंटरनेट पे वायरल देखने के लिए मिल रहे होंगे इस समय। तो जो आप सामने से देख सकते हैं ये जो है ये अपकमिंग Renault duster की रोड टेस्ट हो रही है और सामने से आप थोड़ी बहुत जो बॉडी पार्ट विजिबल आपको दिख रहे होंगे, इसमें जो बॉडी लाइन आपको देखने के लिए मिल रही होगी इस कार की, आपको जो स्ट्रक्चर देखने के लिए मिल रहा होगा इस कार का वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आपको सिमिलर लग रहा होगा जो आपको इंटरनेशनल मार्केट में dacia की bigster concept है जो जो 2021 में dacia ने अनवील की थी, उससे थोड़ा आपको सिमिलर देखने के लिए मिल रहा होगा। क्योंकि जो गाड़ी की जो ओवरऑल डायमेंशन है, जो बॉक्सी लुक देने की कोशिश की गई है कार को, वो थोड़ी बहुत आपको सिमिलर dacia bigster से देखने के लिए मिल जाएगी। जो सामने की तरफ जो मैसिव ग्रिल देखने के लिए मिलती है आपको ओपनिंग, और जो हेडलैम्प्स के जो डिज़ाइंस हैं वो आपको कहीं ना कहीं dacia bigster से आपको सिमिलर देखने के लिए मिल रहे होंगे। तो हम इससे ये अज्यूम कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये जो कार है वो dacia bigster concept पे बेस्ड है, क्योंकि जो ये बॉडी पार्ट थोड़े थोड़े आपको कार में विजिबल देखने के लिए मिल सकते हैं, वो कहीं ना कहीं आपको थोड़ी बहुत रिजेम्बलेंस आपको bigster की मिल जाती है। क्योंकि जो बैक पे आप टेल लैम्प देखने की कोशिश कर सकते हैं, शायद आपको थोड़ी थोड़ी सी शेप्ड की टेल लैम्प दिख भी जाएगी आपको इस रैप के अंदर से, तो वो आपको dacia bigster में भी ऐसी ही सेम मिल जाती है। सामने की आप जो देखिए प्रोफाइल तो आपको सेम मिल जाती है bigster में। और अगर जो ये सब अजम्पशंस हैं वो अगर ये सब सही है कि ये कार जो है वो bigster concept पे ही बेस्ड है, तो हम आपको इस वीडियो में आगे बता सकते हैं कि शायद क्या क्या इसमें अंदर आपको Features देखने के लिए मिल सकते हैं और कैसे आपको ओवरऑल लुक मिलती है। तो जो अपकमिंग फेसलिफ्ट वर्जन है duster का, वो हमें कुछ ऐसा देखने के लिए मिल सकता है कि ये जो bigster concept पे अगर बेस्ड है तो आपको सामने फ्रंट की जो ग्रिल देख रही हो आपको थोड़ी बहुत स्पाई शॉट्स में भी देखने के लिए मिल जाएगी, जैसे थोड़ी सिमिलर देखने के लिए मिलती है। तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि हाँ, हमें ऐसी ही कुछ concept देखने के लिए मिल सकते हैं नई वाली duster में भी। बात करें इसके सामने की ग्रिल की तो आपको चौड़ी चौड़ी आपको ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है, बगल में क्लैडिंग आपको चौड़ी मिल जाती है देखने के लिए ब्लैक कलर में। पीछे के बम्फर भी आपको ऐसे ही चौड़े मिल जाते हैं जो कार को थोड़ा स्पोर्टी लुक और ऑफ रोडिंग अपील बढ़ाते हैं कार की। पीछे की आपको बात करें अगर टेल लैम्प और फ्रंट की आपको बात करें हेडलैम्प्स की, तो थोड़ी फ्यूचरिस्टिक सी हेडलैम्प और टेल लैम्प देखने के लिए मिल सकती है। अगर आप स्पाई शॉट में देखें तो ये थोड़ी आपको सिमिलर देखने के लिए मिल सकती है। अब ये कनेक्टेड देखने के लिए मिलेगी कि नहीं वो तो अब लॉन्च में ही पता चलेगा, कॉज अभी कुछ बताया नहीं गया इसके बारे में। बात करें इस कार की ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ की तो पुरानी duster में भी फोर एक्स फोर की ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ आती थी, मगर इस कार में उससे ज़्यादा अच्छी कैपेबिलिटीज़ देखने के लिए मिल सकती हैं, क्योंकि ये कार जो है वो कंपनी की सी एम एफ प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है, जो इस कंपनी की को थोड़ी सी प्रीमियम आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म है, जिस पे इस कंपनी की कैचर और क्लियो बनती हैं। तो आप कह सकते हैं कि इसमें पुरानी duster से बढ़िया ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ देखने के लिए मिल सकती है और बढ़िया सेफ्टी भी देखने के लिए मिल सकती है आपको। इस कार के डायमेंशंस पुराने वाली duster से थोड़े से बड़े कर दिए गए हैं, क्योंकि कंपनी फाइव सीटर और सेवन सीटर दोनों वेरिएंट्स मार्केट में लॉन्च करने वाली है इस कार के, तो इसलिए इस कार की जो डायमेंशंस हैं वो थोड़े हैरियर वाले कर दिए गए हैं। बात की जाए अगर इस कार के interior की तो आपको 10.2 इंचेस की इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिल सकता है डिजिटल। बात की जाए अगर इसकी इंफोटेनमेंट सिस्टम की तो आपको 8 इंचेस की बड़ी टच स्क्रीन देखने के लिए मिल सकती है। इस कार में आपको Bluetooth, WiFi, Android, Android Auto and Apple CarPlay navigation के साथ देखने के लिए मिलती है। सिक्स टू एट आपको स्पीकर्स के सेट देखने के लिए मिल सकते हैं इस कार में। कहीं ना कहीं ये dacia bigster concept पे ही अगर ये बेस्ड है तो हमें उस concept में ये सब देखने के लिए मिलता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ से हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि इस कार में भी आपको नई वाली duster में देखने के लिए मिल सकते हैं ये सब, क्योंकि कोई भी आपको interior के स्पाई शॉट्स अभी तक देखने के लिए नहीं मिले हैं। बाहर से आपको देखने के लिए स्पाई शॉट्स मिले हैं, जो कहीं ना कहीं ये उससे आप देख सकते हैं कि ये bigster से थोड़ी बहुत सिमिलर आपको देखने के लिए मिल रही है। तो वहाँ से हम एज्यूम कर रहे हैं कि इसमें आपको ये सब भी Features देखने के लिए interior में मिल सकते हैं। बात करें इस कार के प्राइस रेंज की तो जो इसका फाइव सीटर वेरिएंट है वो आपको ग्यारह से बीस लाख के ब्रैकेट में देखने के लिए मिल सकता है। और बात करें इस कार के सेवन सीटर वेरिएंट की तो वो बीस लाख से प्लस में देखने के लिए मिल जाएगा आपको, क्योंकि वो कार डायरेक्ट मार्केट में एक्स यू वी सेवन हंड्रेड और सफारी से कम्पीट करेगी, इसलिए उसकी प्राइसेस थोड़ी सी हाई देखने के लिए मिल जाएगी आपको। और जल्दी एक न्यूज़ भी आई है जिसके हिसाब से रेनो इंडिया और निसान ने जॉइंटली 5300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है Indian market में सिक्स न्यू कार के डेवलपमेंट के लिए, जिसमें से टू फुली ईवी भी होने वाली है। तो ये हो सकता है कि इन कंपनीज की तरफ से जल्दी ही आपको मार्केट में दो नई ईवीज़ भी देखने के लिए मिल सकती हैं। अब सेगमेंट्स तो नहीं कंफर्म किए गए हैं आपको कि ये किस सेगमेंट में लॉन्च की जाएगी। हो सकता है आपको इसी, इसी कार, कार का आपको ईवी वर्जन देखने के लिए मिल सकता है जल्दी, या फिर वो सेडान हो सकती है, हैचबैक हो सकती है, कुछ कंफर्म नहीं है। लेकिन ये कंफर्म कर रही है कंपनी की छः नई कार Indian market में जल्दी लॉन्च होने वाली है इन कंपनी की तरफ से। तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और bell icon ऑन कर लीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए।